दोखास मिमान हमारे साथ मौझूद है एके मिश्राजी एके मिश्राजी तो फिर बहुत तगले तरीके से विरोध करती लेकिन कॉंग्रेस ने उस तरीके से विरोध नहीं किया विपक्षी पार्टियों नहीं किया या कहा जा कि विपक्ष काफी कमजोर है समुद्य को ढाया नहीं उन्होंने असिप देखे हैरानी मुझे भी होती है कॉंग्रेस ही केवल एक ऐसी पार्टी है जिसने एक चत्र पूरे देश पर राज किया है सबसे ज़्यादा एक्सपिरियंस उनके पास है सबसे ज़्यादा एक्सपिरियंस लीडर उनके पास है मेरी समझ में फिर भी नहीं आता है ना तो ये अफेंस डिफेंस और अफेंस ये बिजेपी पे या बूसरी और पार्टियों पे ये अटेक भी आजकल उतने अच्छे तरीके से नहीं कर पाते हैं अपना ये डिफेंस भी नहीं कर पाते हैं, इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि कॉंग्रेस आज की डेट में, आज की तारीक में मुझे ये लगता है, टिंग करतक विमूर सी हो गई है, जहां वो पहले एक नंबर एक की पार्टी होती थी पक्ष या भीपक्ष में ही रहती अब उसकी हालत ये हो गई है कि किसी भी तरीके से बीजेपी को रोकने के लिए उसको जूसरी पार्टी हो को जो है समर्तन देना पड़ा है, चोड़ चोड़ी पार्टी हो को एक नंब करना पक्ष में आप देखिए, बिना मांगे उन्होंने समर्तन ऐसी पार्टी को दे द जाते हैं तो जो मेल बाट होता है, उसके साथ जो चोटे-चोटे बाट रखे जाते हैं साव ग्राम, पसाज ग्राम के, जो की बैलेंसिंग करने के लिए होते हैं, तो कॉम्रेस का पतन इतना ज्यादा हो गया है उसके भी आईरानी की बाते के, आसिक मैं बोलता हूँ, स्क्रप्चर नहीं कर पा रही है, कॉम्रेस अपने आपको रिलाउंच नहीं कर पा रही है, और सबसे हरानी की बात यह है, कि कॉम्रेस के जो आला कमान के नेता जो बैटे हुए है, उनके भी मैं टीवी डिमेंट बगरा यह सारी चीजे मैं देखता रहता हूँ, जिस काफी जादा जरूरी होता है।